तो दोस्तों, अगर आप एक बिजनेसमैन हैं और आप अपने बिजनेस का प्रमोशन करने के लिए आप बिजनेस whatsapp के फीचर्स को यूज़ करना चाहते हैं, लेकिन इसके साथ साथ आप कुछ एडवांस प्राइवेसी एंड फीचर्स भी चाहते हैं, जैसे कि आप चाहते हैं कि आप किसी का स्टेटस देखें, उसको पता ना चले कि आपने उसका स्टेटस देख लिया है। ऐसे ही आप किसी के लिए ब्लूटिक्स को ऐड करना चाहते हैं, सेकेंड टिक को ऐड करना चाहते हैं, तो ऐसे में gb business whatsapp आपके लिए बेस्ट ऑप्शन हो सकता है। तो आज की इस क्लास में, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इस समय जो लेटेस्ट वर्जन है gb business whatsapp का, वो क्या है, और अगर हम इसे डाउनलोड करना चाहें तो इसे हम कहाँ से डाउनलोड करेंगे और इसको डाउनलोड करने के बाद हमें क्या-क्या फीचर्स मिलते हैं। तो यहाँ पे मैंने अपनी स्क्रीन से आपके साथ शेयर कर दी है, मैं आपको दिखा दूं। यहाँ पर अगर आप इसका ऑफिशियल जो ऐप आइकन है वो आप देख सकते हैं, बी बना हुआ है जैसे कि बिजनेस whatsapp का। लेकिन जैसे आप इसको क्लिक करके ओपन करेंगे तो ओपन करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं कुछ चीज़ें आपको दिखाई देगी। नीचे वाले पोर्शन पे देखेंगे तो आपको यहाँ पे chats, calls, status and tools नाम का ऑप्शन दिखाई देता है। हम स्टार्ट करेंगे स्टेटस से। पहले अगर मैं स्टेटस पे क्लिक करता हूँ तो आप देखेंगे यहाँ पे मुझे स्टेटस दिखाई दे रहे हैं। अगर हम किसी भी स्टेटस पे जाएंगे और स्टेटस पे जाने के बाद आप देखेंगे आपको डाउनलोड बटन दिखाई देगा, इस पे अगर आप क्लिक करते हैं तो आप क्लिक करके उस जो भी आपका स्टेटस वहां पे दिखाई देगा आप उसको डाउनलोड कर पाएंगे। तो यहाँ पर एक अच्छी चीज़ है जो कि आपको बिजनेस whatsapp पे, वैसे तो ऑफिशियल whatsapp पे ऐसा नहीं मिलता, लेकिन अगर आप gb business whatsapp use करेंगे तो आपको ये मिलेगा। सबसे लास्ट में टूल्स नाम का ऑप्शन है, अगर आप उस पर क्लिक करेंगे तो क्लिक करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पे सबसे ऊपर दिखाई दे रहा है क्रिएट योर फर्स्ट एड। चूंकि ये gb business whatsapp है इसलिए आपको बिजनेस whatsapp के सारे फीचर्स यहाँ पे देखने को मिलेंगे। जैसे कि अगर आपको अपना ऐड क्रिएट करना है तो आप यहाँ पे पहले वाले ऑप्शन पे क्लिक करके अपना ऐड क्रिएट कर सकते हैं। अपने बिजनेस की प्रोफाइल बनानी है तो आप बिजनेस प्रोफाइल पे जाइए, यहाँ से अपना नाम, अपने बिजनेस प्रोफाइल के बारे में description, बिजनेस का address, business hours, email ID और अपने वेबसाइट का आप यहाँ पे डेटा डाल सकते हैं और प्रोडक्ट्स को भी आप नीचे यहाँ से ऐड कर सकते हैं। तो आपको पता चल गया होगा कि यहाँ पर आपको बिजनेस whatsapp के जो भी फीचर्स हैं वो मिल रहे हैं। जैसे अगर आप नीचे आएंगे तो आपको यहाँ पे कैटलॉग क्रिएट करने का ऑप्शन देखने को मिलता है। इसके साथ साथ अगर आप नीचे आएंगे एडवर्टीजमेंट, फेसबुक एंड इंस्टाग्राम और यहाँ पे ग्रीटिंग मैसेजेस का ऑप्शन भी देखने को मिलता है। यानी कोई भी व्यक्ति जब आपको पहली बार मैसेज करेगा, अगर आप यहाँ से इसको ऑन कर लेते हैं तो क्या होगा, अगर आप उसको रिप्लाई नहीं करते हैं तो रिप्लाई नहीं कर पाने पर आपके सिस्टम के एंड से एक सिस्टम जनरेटेड मैसेज चला जाएगा जो उसको ग्रीट करेगा। जैसे आप आमतौर पर ये सेट कर सकते हैं, thank you for contacting me, यानी मुझसे कॉन्टैक्ट करने के लिए धन्यवाद। When I will be free I will just contact with you, जब मैं फ्री हूँगा तो मैं खुद आपसे कॉन्टैक्ट करूँगा। तो आप यहाँ से ग्रीटिंग मैसेज सेट कर सकते हैं। इसके अलावा मैं यहाँ से फिलहाल डिस्कार्ड करके आगे जाता हूँ, क्विक रिप्लाईज दिया हुआ है। इसके अलावा आप लेबल्स भी सेट कर सकते हैं। तो ये तो बात रही कि जो हमें gb business whatsapp पे मिलते हैं वो सारे के सारे यहाँ पे दिखाई देते हैं। अब हम बात करते हैं क्या gb whatsapp के फीचर्स भी है यहाँ, चलिए चेक करते हैं। तो यहाँ से मैं चैट्स पे जाऊँगा और चैट्स पे जाने के बाद यहाँ पे मैं एक चैट को ओपन कर लेता हूँ।
अब यहाँ पे ऊपर आप टैग करेंगे तो टैग करके मैं आपको दिखा दूं, यहाँ पे सबसे पहला ऑप्शन आपको दिखाई देता है कस्टम प्राइवेसी का। अगर आप इसको ऑन कर देते हैं तो आपसे बता रहा है कि जब भी आप इस कॉन्टैक्ट के साथ चैट करेंगे तो क्या आप ब्लू टिक्स को हाइड करना चाहते हैं, क्या आप सेकेंड टिक को हाइड करना चाहते हैं, क्या आप अपने माइक्रोफोन को हाइड करना चाहते हैं, क्या आप टाइपिंग को हाइड करना चाहते हैं, क्या आप इनका स्टेटस देखेंगे और आप नहीं चाहते सामने वाले को पता चले। तो यहाँ पे सारे के सारे ऑप्शंस हैं, आप अपने हिसाब से यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा नीचे देखेंगे तो नो कॉल्स, अगर आप इसको ऑन कर देंगे तो फिर ये सामने वाला व्यक्ति आपको कॉल नहीं कर पाएगा, ध्यान रखिएगा, ठीक है। यहाँ से आपने सेटिंग कर दी है, ये व्यक्ति आपको वॉइस कॉल व्हाट्सएप पे नहीं कर पाएगा। ऐसे आप इनके लिए नोटिफिकेशंस को म्यूट करना चाहें तो वो आप कर सकते हैं। डिसअपीयरिंग मैसेज का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, अगर आप चाहें तो आप इसको ऑन कर देंगे। आप टाइमर सेट कर लीजिए 24 आवर्स का, 7 डेज का, 90 डेज का, या फिर ऑफ रखेंगे। क्या होगा, ऑटोमेटिक उतने दिनों बाद वो मैसेजेस डिलीट हो जाएंगे। नीचे अगर आप जाएंगे चैट लॉक भी दिया हुआ है। अब ये कैसे काम करता है, आपने चैट लॉक पे क्लिक किया और आपने इसको ऑन कर दिया, आपने यहाँ पे फिंगरप्रिंट ऑन कर दिया और यहाँ से मैंने वेव कर दिया, ठीक है। अब क्या होगा, मैं बैक जाऊंगा और बैक जाने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं, आप यहाँ पे देखेंगे ऊपर सबसे दिखाई दे रहा है लॉक चैट्स। अब जैसे आप उस पर क्लिक करेंगे तो क्लिक करने के बाद जो फिंगर आपने दिया था वो आप यहाँ पे लगाइए। अब जब आप फिंगर लगाएंगे तो वहाँ पे देखेंगे वो जितनी भी चैट्स आपकी लॉक होंगी वो ऊपर ही दिखाई देंगी, ठीक है। आप उसको दोबारा से अनलॉक करना चाहें तो आप उस पर क्लिक करें और क्लिक करने के बाद आप ऊपर क्लिक करें और यहाँ से जो चैट आपने ऑन किया था इसको आपको ऑफ करना पड़ेगा। ऑफ करते समय फिर से आपसे मांगेगा, आप वो दे दीजिए एंड then यहाँ से आप देखेंगे ये आपका ऑफ हो गया है। तो पहला फीचर तो आपको यहाँ पे देखने को मिल गया। दूसरे फीचर की बात करें तो आप लॉन्ग टैप करें एंड then ऊपर थ्री डॉट्स पे क्लिक करें। अब आप देखेंगे यहाँ पे हाइड चैट आपको ऑप्शन दिखाई देता है। चैट को सीधे के सीधे हाइड ही कर देगा। पहले क्या था, हाइड नहीं किया था, लॉक चैट पे ऊपर दिखाई दे रहा था। अब अगर मैं यहाँ पे क्लिक करूंगा और क्लिक करने के बाद यहाँ से मैंने अपना पैटर्न दिया। अब पैटर्न देने के बाद आप क्या देखेंगे, यहाँ से गायब हो गया, ना तो ऊपर कहीं दिख रहा है। अब कैसे दिखेगा आपको तो मैं दिखा दूं। अब अगर आपको उस कॉन्टैक्ट को दोबारा से एक्सेस करना है तो एक्सेस कर सकते हैं। ऊपर जहाँ पे जीबी ऊपर लिखा हुआ है व्हाट्सएप बिजनेस, आप ऊपर टैग करें और टैग करने के बाद आप यहाँ से सिक्योरिटी पैटर्न दे दें, ठीक है। फिर से मैं दोबारा से अनहाइड कर रहा हूँ इसको, तो यहाँ से मैं अनहाइड कर लेता हूँ। तो आपने देखा कि किस तरीके से आपको यहाँ पे कुछ एडवांस फीचर्स हैं जिनका आप लाभ ले सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको और भी फीचर्स चाहिए तो ऊपर हेडर पोर्शन में देख सकते हैं आपको camera, search button, aeroplane mode दिखाई देता है। ऊपर थ्री डॉट्स पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर और भी ऑप्शंस हैं। जैसे अगर आप प्राइवेसी पे जाएंगे तो प्राइवेसी संबंधित क्या क्या है, आप अपना लास्ट सीन फ्रीज कर सकते हैं, सामने वाले को पता ही नहीं चलेगा कि आप ऑनलाइन कब आए थे। इसके अलावा कोई मैसेज आप किसी और को फॉरवर्ड करते हैं तो फॉरवर्डेड टैग लग के नहीं जाएगा। कस्टम प्राइवेसी के बारे में आपको बता चुका हूँ, हाइड वेब स्टेटस है। इसके साथ साथ आप यहाँ पे देखेंगे आपका वंस व्यू डिसेबल्ड कर सकते हैं आप, एंड डिलीट मैसेजेस है, show blue ticks after reply है, जैसे वो सारे ऑप्शंस हैं जो आपको gb whatsapp पे देखने को मिलते हैं।
तो आपने देखा ये कॉम्बो है, इसमें आपको gb whatsapp के भी सारे फीचर्स मिल रहे हैं और इसके साथ आपको business whatsapp के भी सारे फीचर्स मिल रहे हैं। सबसे पहले जान लेते हैं ये है क्या एग्जैक्टली। इसे क्रिएट किया है सैम मोट्स ने और इसे कुछ लोग gb whatsapp के नाम से जानते हैं। हालांकि आपने देख लिया यहाँ पे कहीं पे भी जीबी तो नहीं दिखाई दे रहा है। मैं आपको ऊपर क्लिक करके दिखाता हूँ, कहीं पे भी जीबी लिखा नहीं हुआ है। एक्चुअल में ये यो business whatsapp है और अगर आप इसको डाउनलोड करना चाहते हैं तो सिंपली आप गूगल पे जाके यो business whatsapp टाइप करके सर्च कर सकते हैं और आपको लिंक मिल जाएगा, आप उस पर क्लिक करके इसको डाउनलोड कर सकते हैं। अब सवाल ये आता है क्या ये एप्लीकेशन हार्मफुल है? आपने ये तो देख लिया है कि मेरे में ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है। अगर मैं यहाँ से अपना प्ले प्रोटेक्ट ओपन करूँ, जैसे मैं काफ़ी समय से यूज़ कर रहा हूँ, हालांकि ये मॉडिफाइड एप्लीकेशन है, तो जब हम मॉडिफाइड एप्लीकेशन को यूज़ करते हैं तो उसमें कुछ हद तक तो रहता है। जैसे मैं यहाँ से ऊपर थ्री डॉट्स पे क्लिक करूँगा और क्लिक करने के बाद अगर यहाँ से मैं प्ले प्रोटेक्ट में जाकर अगर मैं स्कैन करूँगा भी तो आप देखेंगे यहाँ पर कोई भी हार्मफुल एलिमेंट या हार्मफुल ऐप नहीं दिखा रहा है, जबकि आपने देखा कि मैं gb business whatsapp use कर रहा था। तो ये gb business whatsapp है, अगर आप यूज़ करना चाहें, मैंने आपको तरीका बताया है, आप आसानी से इसको डाउनलोड कर सकते हैं और अपने फ़ोन में इंस्टॉल करके अपने बिजनेस का प्रमोशन कर सकते हैं और कुछ एडवांस फीचर्स भी आप यूज़ कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन पे हिट। बहुत जल्द मिलेंगे, तब तक अपना ख्याल रखिए। Bye bye, take care.